रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म के इस पार्ट में आज हम देखेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का सेकेंड टाइप बडिंग। बडिंग के एग्जाम्पल्स हैं हाइड्रा, प्लेनेरिया और साइलिस। बडिंग को हम आइए इस वीडियो क्लिप के थ्रू समझते हैं, जिसमें हमें एक बेलनाकार हाइड्रा की संरचना दिखाई दे रही है। इसके नीचे बेस पर पाया जाता है सबस्ट्रेटम, जिसे यह जमीन से जुड़ा रहता है। ऊपर की ओर हम देखेंगे तो इनके टेंटिकल्स दिखाई दे रहे हैं, जिन्हें स्पर्शक भी कहा जाता है। साथ ही साथ इसका माउथ भी हमें दिखाई दे रहा है। जब एक हाइड्रा पूरी तरीके से मैच्योर हो जाता है तब उसमें रिप्रोडक्शन की क्रिया होती है, जिसमें हमें एक, ये जो बड दिखाई दे रहा है, बड का फॉर्मेशन ये क्या है, धीरे-धीरे होने लगता है। और जब ये बड फुल्ली त-, जब पूरी तरीके से क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, तब यह अपने पेरेंट हाइड्रा से क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। लेकिन जब तक ये परिपक्व नहीं होता तब तक ये जो न्यूट्रिशन होता है वो अपने पेरेंट हाइड्रा से ही प्राप्त करता है। लेकिन जैसे ही ये पूरी तरीके से परिपक्व हो जाता है तो अपने पेरेंट हाइड्रा से अलग होकर एक नए जीव को जन्म देता है। इस तरीके से हम हाइड्रा में बडिंग देख सकते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का थर्ड टाइप है प्लाज्मोटॉमी। इसके एग्जाम्पल हैं ओपेलाइना और पॉलीमिक्सा। सबसे पहले हम प्लाज्मोटॉमी का अर्थ समझ लेते हैं। प्लाज्मोटॉमी का जो स्टार्टिंग वर्ड है उसमें क्या है, प्लाज्मा। तो प्लाज्मा का अर्थ होता है कोशिका द्रव्य, यानी कि अलैंगिक प्रजनन के इस तरह के रिप्रोडक्शन में केवल क्या होता है, कोशिका द्रव्य के विभाजन से ही जो प्रजनन है वो संपन्न होता है। आइए हम इसे ओपेलाइना के डायग्राम के थ्रू समझते हैं। ओपेलाइना क्या होता है, एक मल्टी न्यूक्लिएटेड यानी कि बहुकेंद्रकीय जीव होता है। आप इस डायग्राम में बहुत सारे न्यूक्लियाई देख रहे हैं, जो कि जब इनमें रिप्रोडक्शन फेज आता है तब इनका केवल क्या होता है, कोशिका द्रव्य ही क्या होगा, मतलब विभाजित होकर नए जीव का फॉर्मेशन करता है। तो इस तरीके से ओपेलाइना में प्लाज्मोटोमी शो होता है। अगला जो टाइप है वह है गेम्यूल। इसका एग्जाम्पल है स्पॉन्जिला। इस प्रकार का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक विशेष प्रकार की गोलाकार कोशिकाओं के समूह द्वारा होता है, जिसे गेम्यूल या स्टेटोब्लास्ट कहते हैं। जब किन्हीं कारणों से जीव जनक की मृत्यु हो जाती है तब ये रचनाएं अनुकूलित परिस्थिति के आने पर विकसित होकर नया जीव बना देती हैं। गेम्यूल के चारों तरफ एक कंटीली या स्टेटोब्लास्ट के चारों तरफ एक चिकनी काइटिनस सुरक्षात्मक आवरण पाया जाता है। इस प्रकार का जनन कुछ स्पंजों में भी पाया जाता है, उदाहरण के लिए स्पॉन्जिला। गेम्यूल एक प्रकार से स्पंजों का बीज होता है जो कि उनकी मृत्यु होने के बाद नए जीवों को जन्म देता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का अगला टाइप है फ्रेगमेंटेशन एंड रीजनरेशन। एग्जाम्पल में है हाइड्रा प्लेनेरिया।
इस टाइप के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब किसी ऑर्गेनिज्म का बॉडी किन्हीं कारणों से कई टुकड़ों में कट जाता है या काटा जाता है तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर एक नए जीव को फॉर्मेशन, एक नए जीव का फॉर्मेशन करता है। इस प्रकार का जो रिप्रोडक्शन है वह प्रोटोजोआ या स्पंज, सिलेंट्रेट यानी कि जो हाइड्रा है, प्लेनेरिया है, इन सभी में पाया जाता है। इस प्रकार से इस डायग्राम में आप प्लेनेरिया का डायग्राम दिखाई दे रहा होगा आप लोग को, जिसमें जो प्लेनेरिया है उसका बॉडी थ्री पार्ट में डिवाइड हो गया है और प्रत्येक भाग से आप लोग देख रहे हैं कि यह क्या करता है, एक नए जीव को विकसित कर रहा है। तो इस तरीके से प्लेनेरिया जो है वो रीजनरेशन या फिर फ्रेगमेंटेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का छठवां प्रकार है स्पोर फॉर्मेशन। इसके एग्जाम्पल हैं एल्गी और फंजाई। स्पोर्स अति सूक्ष्म एक कोशिकीय पतली भित्ति वाली संरचनाएँ होती हैं जो बाद में अंकुरित होकर नए पौधे को जन्म देती हैं। स्पोर फॉर्मेशन केवल एल्गी, फंगी, प्रोटिस्ट और मोनेरा जगत के सदस्यों में ही पाया जाता है। फ्लैजिला के उपस्थिति के आधार पर स्पोर्स टू टाइप के होते हैं। पहला है जू स्पोर, जिसे मोटाइल स्पोर या फिर चल बीजाणु भी कहा जाता है। चल बीजाणु जिनमें फ्लैजिला पाए जाते हैं। एग्जाम्पल में है क्लेमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स। सेकेंड है नॉन मोटाइल स्पोर, जिसे अचल बीजाणु कहा जाता है, इन, यानी कि इनमें गति के लिए फ्लैजिला अनुपस्थित होते हैं। एग्जाम्पल में है कोनिडिया एप्लानोस्पोर। कोनिडिया और ये एप्लानोस्पोर जो होते हैं ये वे भाग होते हैं जिनमें स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, यानी कि ये एक अंग है जिससे स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा, ये जीव का नाम नहीं है। जैसे कि कोनिडिया है तो कोनिडिया का फॉर्मेशन किसमें होता है, पेनिसिलियम में। कोनिडिया में स्पोर का फॉर्मेशन बॉडी सेल के अंदर होता है। इस तरीके से इसमें अंतर्जात स्पोर फॉर्मेशन पाया जाता है। लेकिन जो नॉन मोटाइल स्पोर होते हैं यानी कि अचल बीजाणु, यानी कि आ, क्या बोलना चाहिए, जैसे कि पेनिसिलियम है या फिर राइजोपस है, इन सभी में क्या है, कोनिडिया जो होते हैं ये बॉडी सेल के बाहर बनते हैं। तो इस तरीके से इनमें स्पोर का फॉर्मेशन क्या कहलाता है, एक्सोजीनस स्पोर फॉर्मेशन। क्लेमाइडोमोनास में किस तरीके का है, एंडोजीनस स्पोर फॉर्मेशन, यानी कि बॉडी सेल के अंदर फॉर्मेशन हो रहा है। और क्लेमा सॉरी राइजोपस या फिर पेनिसिलियम में क्या हो रहा है, ये बॉडी सेल के बाहर बन रहा है, इसलिए इनको एक्सोजीनस स्पोर फॉर्मेशन कहा जाता है। क्लेमाइडोमोनास के स्पोर फॉर्मेशन को हम लोग आइए इस वीडियो के थ्रू समझते हैं, जिसमें यह क्लेमाइडोमोनास लगातार पहले तो दो भागों में डिवाइड हो जाता है इसका न्यूक्लियस, उसके बाद चार भागों में, ठीक है। अगला स्टेप हम देखते हैं कि जैसे ही ये धीरे-धीरे अपने परिपक्व अवस्था में आता है तो सभी मैच्योर होकर उस बॉडी सेल से बाहर निकल आते हैं और अपना जीवन यापन करने लगते हैं। यहाँ देख रहे हैं कि क्लेमाइडोमोनास में क्या पाया जा रहा है, फ्लैजिला। तो इस कारण इन्हें क्या कहा जाता है, जू स्पोर। आगे आप देखेंगे कि पेनिसिलियम में किस तरह से स्पोर फॉर्मेशन होता है।
बीजाणु जनन स्पोर फॉर्मेशन। अधिकतर कवकों, शैवालों व जीवाणुओं में अलैंगिक जनन बीजाणु निर्माण द्वारा होता है। बीजाणु जनन में कवक तंतु से एक संरचना विकसित होती है, जिसे बीजाणु धानी यानी स्पोरेंजियम कहते हैं। बीजाणु धानी के अंदर केंद्रक कई बार विभाजित होकर बहुत से केंद्रक बनाता है। इनमें से प्रत्येक केंद्रक थोड़े से कोशिका द्रव्य के साथ एक बीजाणु में बदल जाता है। परिपक्व होने पर बीजाणु धानी फट जाती है और बीजाणु मुक्त हो जाते हैं और प्रत्येक बीजाणु एक नए जीव को जन्म देता है।